अब देखो इसका क्रेस तो मुझे दिखता नहीं है बट इसके नाम पे सोचल मेडिया पे इन आप न्यूस चैनल्स वाले पॉलिटिक्स बहुत कर रहे हिंदू मुसलिम के नाम की इंडिया पाकिस्तन के नाम की मेरे को नहीं समाजाता है क्या चल रहा है चलो ठीक है अब मेरे पाइब के सामने इसको रिलीस करवा दो पठान का क्रेस खतम हो जाएगा अब यह करभा के देख के लेते कर देते कर देते कर देते भाई लोग होते जो कि राजनेता होते या फिर जो भी बोलते ना, जो भाई हिंदूस्तान में रेके जो हिंदूस्तान के दुस्मन है, वो भले बोलेंगे कि पठाण के सामदे रिलीज खर Ugh सारुक खानकोने और पठान का क्या ई उनको यह भी पता है कि हमने गलती से हमने औरही गदर की और pelॉपनी मिलेगा वा किंग खान और वहाँ है थो लीड्य इट मैंज्छनु मैं म西ट अच्छ में इंडीया पाकिस्तान के ऊपर मवी बनाए तो नेक क्या होता है तो भाई अगर आपका मूवी ऐसा है जिनके अंदर देश भक्ती दिखाई जाएगी या फिर ऐसा कुछ दिखाया जाएगा इंडिया पाकिस्तान भागला जब हुआ था जब डिवाइड हुए थे इंडिया पाकिस्तान उस टाइम की अगर कहा नहीं है तो मुझे लगता है क इससे कोई बेतरी डेट हो नहीं सकती 15 ओगस्ट से तो एक बढ़िया रिलीस डेट है और अगर आप अच्छे तरीके से दिखाते हो सचाई दिखाते हो ठीक है अगर आप रियालिटी दिखाते हो किसी एक चीज की जो चीज हुई थी हमारे हिंदूस्तान का इतियास के बार बहुत डीप में हमको जानने का मौका मिलेगा तो आइप यह मुवी अच्छी बनके निकल के आएगी और यह मुवी कलेक्शन भी निकल के लेक्शन भी करेगी और होना भी चाहिए डेफरेंटली है मैं बहुत एकसाइट इस मुवी को देखने के लिए और गदर तो डेफर समाच का आइना भी दिखाता है हमको रियालेटी भी दिखाता है कुछ ऐसी चीज़ों से भी हमको वाकिफ करता है जो हमको कभी पता नहीं होती हमको हमारा इतिहास भी बताता है बट आप इसके साथ पॉलिटिक्स जोड़ दोगे हिंदू-मुसल्मान जोड़ दोगे आप कि इसके साथ भाई राजनीती जोड़ दोगे ना तो फिर वह मजा खतम हो जाएगा सो प्लिस और मुविस को मुविस के तरह रहने दो एनिवेज यार गदर टू के लिए कि इतने एकसाइड़ है प्लिस मुझे कमेट सब्सक्राइब जरूर से बताना है और गदर टू रिल